आप भी धूप सेक रहे हैं, आनंद आ रहा है, लेकिन TAN भी आ रहा है, शादी अटेंड करनी है, किसी फंक्शन पे जाना है, TAN के साथ कुछ भी कैसे कर सकते हैं? फाउंडेशन लगाएंगे तो डार्कन हो जाएगा, क्या किया जाए? नो फेयर व्हेन, बताइए क्या? जी हाँ, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बहुत ही amazing do it yourself de tanning process. अगर आपके चेहरे पर डार्कनिंग हो रखी है, डिसकलरेशन है, किसी भी तरह का डार्क स्पॉट है जिससे आप अपनी स्किन को निजात दिलाना चाहते हैं और उसे एकदम इवन टोन करना चाहते हैं, तो आज की remedy is just for you. ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए और अपने लिए एग्जीक्यूट कीजिए to have the flawless and the best of skin for yourself. आइए जानते हैं what needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और सर्दियों को जम के एंजॉय कर रहे हैं। कौन-कौन कहाँ से धूप सेक रहा है हमें भी बताइएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम प्रेरणा, चैनल का नाम Preity prerna। बेहतरीन do it yourself remedies आपके skin care, hair care and health care के लिए मैं यहाँ पर शेयर करती हूँ, जिनका लुत्फ उठा रही है मेरी ब्यूटीफुल सी 3 मिलियन प्लस फैमिली, जो कि 4 मिलियन होने वाली है। इसलिए आप भी हमारा हिस्सा अवश्य बनिए। नीचे एक लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, आप उसको क्लिक कर दीजिए। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो फ्यूचर नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी और आप किसी भी मैजिक को मिस नहीं करेंगे। आज के वीडियो में जैसा कि मैंने कहा, मैं आप सभी के साथ डी टैनिंग प्रोसेस शेयर करने वाली हूँ, जो कि आप घर पर सिंपल इंग्रेडिएंट्स के थ्रू अचीव कर सकते हैं। बहुत सारे शादी के कार्ड आए हुए हैं, आप सबको भी आए होंगे, I am pretty sure. Season आने वाला है तो हम सबको वहाँ जाना है, लेकिन ये जो टैनिंग है ये हमें थोड़ा सा you know रोक देती है कि जाएं कि नहीं जाएं। लेकिन अब आप लोग बिल्कुल भी इनकार नहीं करेंगे और बहुत खुशी-खुशी पार्टी फंक्शंस में जाएंगे, क्योंकि TAN आपको परेशान नहीं करेगा। अगर आपके चेहरे पर किसी भी तरह का डिसकलरेशन है एक्यूमुलेशन की वजह से या एनी अदर रीज़न, तो भी ये आपको हेल्प करेगा। तो प्लीज़ ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए और अपने लिए एग्जीक्यूट कीजिए। सबसे पहले मैं अपने पूरे परिवार को बताना चाहती हूँ कि सनस्क्रीन इज अ मस्ट। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं कि धूप सेक कर सनस्क्रीन लगाएं या सनस्क्रीन लगा के धूप सेकें। <laughs> देखिए, सनस्क्रीन इज अ मस्ट, वो तो आपको लगाना ही है, इररिस्पेक्टिव आप धूप में बैठ रहे हैं या नहीं बैठ रहे हैं। बैठिए, बहुत अच्छी बात है, आपकी बॉडी विटामिन डी प्रोसेस अच्छे से कर पाती है अगर आप बैठते हैं तो, लेकिन सनस्क्रीन आपको लगाना है। सनस्क्रीन सनरेज की जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस होती हैं उनको ब्लॉक करता है, उनको स्प्लिट कर देता है, उनको ज़्यादा डैमेज नहीं करने देता है। ये वही रेडिएशंस होती हैं जो कि कर्क रोग जैसी परेशानियां भी शरीर में, स्किन में कर देती हैं। इसीलिए प्लीज़ सनस्क्रीन तो आपको लगाना ही है।
जो आप धूप सेक रहे होंगे ना, उसकी गर्माहट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, भले आपने सनस्क्रीन पहना है या नहीं, इसीलिए प्लीज़ सनस्क्रीन वेयर कीजिए। डन, ये डाउट सबका क्लियर हो चुका है। रिसेंटली मैं अपने होम टाउन गई थी जहां पर मैंने जम के धूप सेकी है। सूरज की पहली किरण से लेके आखिरी किरण तक मैं धूप में थी and believe me I had a very relaxing time. मैंने इसीलिए व्लॉग भी नहीं किया वहाँ पर because I had a great me time over there, जो मैं चाहती हूँ कि मेरा परिवार भी अपने लिए डेफिनेटली इंजॉय करे। आपको बिल्कुल अपने आप को you know you rejuvenate yourself. Tanning वैनिंग होती रहती है, इट्स ओके, वो हम सब सॉल्व कर लेंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं कैसे और क्या करना है। सबसे पहला स्टेप होता है अपने चेहरे को क्लीन करना। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि बेसन से बढ़िया क्लेंजर कोई है ही नहीं, इसीलिए आपको आधा चम्मच बेसन लेना है। इसमें आपको लेना है दूध, दही, छाछ, गुलाब जल, मलाई, सिंपल पानी, जिस चीज़ के लिए आप कंफर्टेबल हैं उससे इसको आप अच्छे से पेस्ट बना के और अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लीजिए। This is a simple cleansing process जो कि आपके चेहरे से डेड स्किन, ऑयल, डर्ट, इन सब चीज़ों को हटा देता है, ताकि जो भी आप प्रोसेस करने वाले हैं वो डीपर लेयर तक जा सके, क्योंकि सन के रेडिएशंस ने टैनिंग भी डीपर लेयर तक कर रखी होती है। जी हाँ, इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा विजिलेंट रहना होता है कि आप वही प्रोसेस करें जो अंदर तक पेनिट्रेट कर सके। फर्स्ट स्टेप नंबर टू, आप लोगों को चाहिए आधा चम्मच besan, अगेन ग्राम फ्लावर। नंबर टू आपको चाहिए राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा, जो कि आपकी स्किन पर डिस्कलरेशन को फिक्स करने के लिए एक रामबाण साबित हो सकता है। मैंने बहुत सारी रेमेडीज आपके साथ शेयर की हैं जहां पर हमने राइस फ्लावर का इस्तेमाल किया है और ये आपके डिस्कलरेशन को फिक्स करने के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और आपको इसमें लेना है पिंच ऑफ टर्मरिक। अगर आपके पास वाइल्ड टर्मरिक यानी कि कस्तूरी हल्दी है तो आप यहाँ पर वन थर्ड टेबल स्पून ले सकते हैं, लेकिन अगर नहीं है, किचन हल्दी है, तो पिंच ऑफ इट आप यहाँ पर लेंगे, क्योंकि ये टर्मरिक जो है हीलिंग प्रोसेस आपकी स्किन पर करेगा। देखिए, सन टैन इज नॉट कि आप, उसने आपकी स्किन को परेशान, मतलब परेशान तो ऑब्वियसली किया है, लेकिन जिसे कहते हैं ना घाव, वो सनबर्न कहलाता है। तो अगर किसी भी डिग्री में आपकी स्किन पर कोई परेशानी है और आपको लगता है कि शायद घाव भी हो सकता है, जो कि मुझे लग रहा था, इसलिए मैंने टर्मरिक का इस्तेमाल किया है। अदरवाइज अदरवाइज आप इसको एब्सोल्युटली स्किप कर सकते हैं। इसी मास्क में आप ऐड कर सकते हैं आधा चम्मच पिसी हुई मसूर की दाल। जी हाँ, ये भी आपकी स्किन को बहुत खूबसूरत हाइड्रेशन देता है और डी टैन करने में हेल्प करता है। या फिर अगर आपकी बहुत तैलीय त्वचा है, बहुत ही ऑयली है, तो ऑयली स्किन और ज़्यादा डार्क लगती है, तो आप लोग यहाँ पर एक वन थर्ड चम्मच कलौंजी, पिसी हुई कलौंजी का पाउडर भी ले सकते हैं। जी हाँ, आपकी ऑयल ग्लैंड्स भी रेगुलेटेड रहेंगे, ज़्यादा ऑयल सिक्रीट नहीं करेंगे और जो भी डिस्कलरेशन आपकी स्किन पर हो रहा है उसको फिक्स करने में भी हेल्प करेगा। तो ये चॉइस है, अगर आपके पास है तो आप यूज़ कर सकते हैं, otherwise you can skip them for sure. इसमें आपको लेना है एलोवेरा जेल। मैंने जो एलोवेरा जेल लिया है वो काफ़ी थिक है, अगर आपके पास थिनर वर्जन है, पतला वाला है, तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ईजीली ब्लेंड हो जाएगा। और आपका सेकंड जो scrub, mask, discolouration fixer, whatever it is, वो बनकर रेडी हो चुका है। इसको आप लेंगे और अपने चेहरे पर पूरी तरह से लगा लेंगे। उन एरियाज में जहां पर आपको लगता है आपको ज़्यादा परेशानी है, आप वहां पर थिकर कोटिंग लगाएंगे। मेरा सारा का सारा कॉन्सेंट्रेटेड एरिया होता है forehead, a little bit of this cheek area and बहुत कस, कम ये वाला एरिया। तो मैंने बहुत अच्छे से पहले पूरे फेस को कवर किया और उसके बाद forehead and this area, done. इसके बाद आप इसको दो मिनट के लिए अपनी स्किन पर रहने देंगे, दैट्स इट, दो मिनट इज सफिशिएंट। और इसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो कि है स्टीमिंग। जी हाँ, देखिए सर्दियों में स्टीम लेकर स्किन के लिए कोई रेमेडी करना अपने आप में इतना पोटेंट स्टेप है कि देखो जितने भी वाइट हेड्स होते हैं, ब्लैक हेड्स होते हैं, डिपोजिशन होता है, ऑयल, डर्ट, कुछ भी होता है, सब हट जाता है। और हमने तो रेमेडी भी कर रखी है, तो अच्छे से स्टीम लीजिए और धीरे धीरे उसको पोंछते रहिए। आपको बिल्कुल भी at any point of time अपनी स्किन को आप रगड़ना नहीं है, क्योंकि इसमें चावल का आटा है जो कि काफ़ी महीन होता है और आपकी स्किन को, अ, स्टीम लेते हुए आपको पता नहीं चलेगा कि स्क्रैच लग गया, बाद में पता चलेगा। इसलिए बिल्कुल प्रेशर तो लगाना ही नहीं है। बहुत सॉफ्ट हैंड से इसको क्लीन करते रहिए और आपके वो जितने भी पोर्स हैं ना वो ऑलरेडी ओपन हो रहे हैं स्टीम की वजह से और वो क्लीन भी होते रहेंगे। आप चाहें तो टिश्यू पेपर ले सकते हैं और धीरे धीरे अपनी स्किन को पूरा क्लीन कर सकते हैं ताकि वो जितना भी डिपॉजिशन है, जितनी भी परेशानियां हैं वो आप हटा सकें। डन। अब अच्छे से आपने स्किन को क्लीन कर दिया है, काफ़ी खुशी आपको होगी बिकॉज चेहरा काफ़ी साफ हो जाएगा एज कंपेयर टू वो पहले क्या था। इसके बाद आप एक कोल्ड वाटर स्प्लैश अपने चेहरे पर करिए और आप देख लीजिए क्या मैजिक किया है स्टेप नंबर टू ने। इसमें जितना भी आपने प्रोसेस किया है ये आपकी स्किन को क्लीन करने के लिए भी था। जो ज़िद्दी पोर्स होते हैं जो बिल्कुल ही बंद हो जाते हैं, यू नो क्लीन नहीं होते हैं, वो आसानी से हो जाते हैं और आपके चेहरे पर जो डिसकलरेशन है उसको भी फिक्स करता है। है ना कितनी कमाल की रेमेडी। लेकिन इसके बाद आपको एक स्टेप और करना है जो कि है एक मास्क का एप्लीकेशन, जो कि आपकी स्किन जो क्लीन हो चुकी है उसको डिहाइड्रेट नहीं होने देगा, आ, आपकी स्किन पर किसी भी प्रकार का खिंचाव आपको महसूस नहीं होने देगा और बेहतरीन हाइड्रेशन आपको प्रोवाइड करेगा। इसके लिए आपको एक बोल में लेना है अप्रॉक्सीमेटली, आधा कप पानी और इसमें आपको लेना है एक चम्मच chia seeds. Do I need to tell anything? मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था चिया सीड्स स्किन के लिए क्या कमाल कर सकते हैं। और इसको आप 15 मिनट्स के लिए रहने देंगे। देखेंगे कि अच्छे से फूल चुका है, सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेते हैं चिया सीड्स। इसको आप एक ब्लेंडिंग जार में ले लेंगे और इसमें आपको लेना है फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन।
मैंने यहाँ ज़्यादा ड्रॉप्स इसलिए लिए हैं क्योंकि मैंने ये सारा का सारा थर्ड स्टेप पूरी बॉडी के लिए किया था। जी हाँ, it's very very hydrating for your skin and I love it, आप सब जानते हैं। तो आप चाहे तो सिर्फ फेस के लिए कर सकते हैं, हैंड्स के लिए कर सकते हैं। uh, मैं because I love this step तो मैंने ज़्यादा प्रिपेयर किया। और आप इसमें लेंगे a little bit of honey, just one tablespoon would do for the entire body. बाकी फेस के लिए आप बहुत वन थर्ड चम्मच भी चल जाएगा। और इसको आप ब्लेंड कर लीजिए ताकि एक बहुत ही खूबसूरत सा पेस्ट बन जाए। और इस पेस्ट को अप्लाई करने के लिए मैं हमेशा कहती हूँ, क्योंकि बहुत जल्दी स्किन खा लेती है, खा, स्किन को बहुत यू नो टेस्टी लगता है ये, तो बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। तो आप लोग क्या करेंगे, एक शीट मास्क ले सकते हैं if at all you have, और इसमें आप इसको डिप कर देंगे। मतलब शीट मास्क को आप पानी में डालते हैं वो खुल जाता है, इसमें आप इस मास्क को अच्छे से लगाएंगे and you wear it on your face. इस स्टेप पर शीट मास्क का एप्लीकेशन इस बात का क्लियर इंडिकेशन है कि इस हाइड्रेशन को हम अपनी स्किन को लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए देना चाहते हैं, ज़्यादा वक्त के लिए देना चाहते हैं। इसीलिए आप इसको अपने चेहरे पर लगा कर रखेंगे फॉर अप्रॉक्सीमेटली 15 टू 20 मिनट्स, जितना टाइम, जितना समय आपके पास है। ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन नींबू ज़्यादा मत डालना, कहीं नींबू का रस ज़्यादा डाल दिया और फिर you know हल्का सा you know dehydration हो जाता है, वो नहीं करना, बहुत थोड़ा सा लीजिएगा। और अगर नींबू से डर लगता है तो टमाटो जूस ले लीजिएगा या फिर दो तीन drops of apple cider vinegar ले लीजिएगा। That's it, you are going to be really happy. और आपकी स्किन पर जो पोर टाइटनिंग हो जाएगी, हाइड्रेशन हो जाएगी, स्लिपरी आपकी स्किन हो जाएगी, you will be really happy. 15-20 minute के बाद जब आप अपने मास्क को अच्छे से हटाएंगे, आप इसी से इसको क्लीन कर लीजिए, पानी ज़्यादा वेस्ट कोई नहीं करेगा, सभी जानते हैं। अच्छे से क्लीन करने के बाद एक कोल्ड स्प्लैश एंड आपका एंटायर फेशियल इज डन। जी हाँ, फेशियल ही हुआ ना ये तो, मतलब ऐसा ग्लो आपको मिलेगा तो फेशियल ही कहेंगे आप इसको। इसीलिए अच्छे से स्प्लैश करने के बाद सिर्फ पैट ड्राई, बहुत सारी चीज़ें आपकी स्किन को हमने स्ट्रिक्टली करी हैं, तो प्लीज़ सिर्फ पैट ड्राई कीजिए and you are good to go. Enjoy your beautiful skin all over again. And इसके बाद सनस्क्रीन इज अ मस्ट, जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, सनस्क्रीन ज़रूर लगाइए, स्किन एंजॉय कीजिए, लेकिन sunscreen is a must. Sunscreen लगाने के बाद आप देखेंगे आपकी स्किन इतनी माशाअल्लाह हो चुकी है, इतनी अमेजिंग हो चुकी है, इतनी खूबसूरत हो चुकी है, इतनी ब्यूटीफुल हो चुकी है, इतनी you know even tone हो चुकी है कि आप मतलब मजबूर हो जाएंगे वापस आने के लिए, ये कहने के लिए कि प्रेरणा थैंक यू। एंड मैं अभी पहले आपको बोल देती हूँ, यू आर मोस्ट वेलकम. मैं आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें क्यूरेट कर रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ। मैं भी आज एक मैरिज अटेंड करने के लिए जा रही हूँ और आप देख सकते हैं ऑब्वियसली नेचुरल लाइट में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल ग्लो दिखता है, लेकिन आप जब करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आप लोगों को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। और आप जो कुछ भी अपनी पार्टी फंक्शन में रेडी होने के लिए करते हैं वो flawless आपके स्किन पर ईजिली you know बैठ जाएगा और बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा।
तो आप सभी शादी जम के एंजॉय कीजिए, tan की परवाह मत कीजिए, आराम से धूप सेकिए और अपना जितना भी टाइम अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ एंजॉय कर रहे हैं, make the most out of it. तो अगर वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो थम्स अप दिए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और Preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। Take care.